Punjab में आम आदमी पार्टी की सरकार आने के बाद फैसलों का दौर लगातार जारी है। मुख्यमंत्री भगवंत मान अपने चुनावी वादे के ही मुताबिक जनहित में एक के बाद एक फैसले ले रहे हैं। Anti-Corruption Helpline जारी करने और संविदा कर्मियों की नौकरी पक्की करने के बाद वादे को पूरा करने के बाद अब Punjab सरकार ने विधायकों की पेंशन पर अहम फैसला किया है। Punjab के सीएम भगवंत मान ने निर्देश दिए हैं कि अब राज्य के विधायकों को सिर्फ एक ही पेंशन मिलेगी। इस निर्देश के बाद विधायकों को दी जाने वाली पेंशन के फॉर्मूले में बदलाव किया जाएगा। बता दें, Punjab में अभी तक व्यवस्था थी कि जितनी बार कोई विधायक बनता था उतनी बार की उसकी उतनी पेंशन पक्की हो जाती थी, पर अब बस एक पेंशन होगी। Punjab में अब एक विधायक को एक ही बार पेंशन मिलेगी, चाहे वह कितनी ही बार चुनाव जीता हो। शुक्रवार को सीएम भगवंत मान ने यह जानकारी दी। मान ने कहा कि जब विधायक सेवा के नाम पर राजनीति में आते हैं तो फिर लाखों की पेंशन देना जायज नहीं है। मान ने कहा कि विधायक ही नहीं बल्कि उनके परिवारों को मिल रही पेंशन को भी रिवाइज किया जाएगा और आने वाले दिनों में इसके बारे में विस्तृत जानकारी दे दी जाएगी। आप सरकार के इस फैसले से कांग्रेस और अकाली दल के नेताओं को बड़ा झटका लगेगा। Parkash Singh Badal, Captain Amarinder Singh और राजिंदर कौर भट्टल जैसे कई अकाली दल और कांग्रेसी नेताओं को कई बार विधायक रहने की वजह से लाखों रुपए की पेंशन मिल रही थी। अपने वीडियो संदेश में Punjab सीएम भगवंत मान ने कहा कि हमारे एमएलए हाथ जोड़कर लोगों से वोट मांगते हैं। कई नेता तो राज नहीं बल्कि सेवा की बात कहते हैं। हैरानी की बात यह है कि बहुत से एमएलए को हारने के बाद साढ़े तीन लाख से सवा पाँच लाख तक की पेंशन मिलती है। खजाने पर करोड़ों रुपए का बोझ पड़ता है। कई ऐसे हैं जो सांसद और एमएलए दोनों की पेंशन ले रहे हैं। अब एमएलए चाहे दो बार जीते या सात बार, उसे सिर्फ एक ही टर्म की पेंशन मिलेगी। इसके साथ ही पेंशन से जो करोड़ों रुपया बचेगा उसे लोगों की भलाई पर खर्च किया जाएगा। इतना ही नहीं, मान ने जिन विधायकों की फैमिली पेंशन ज़्यादा है उसे भी कम करने की बात कही है। आपको बता दें कि Punjab में सबसे ज़्यादा पेंशन पांच बार सीएम रह चुके Parkash Singh Badal की बनती है, जो लगभग पौने छः लाख है। हालांकि बादल ने कुछ दिन पहले ही अपनी पेंशन लेने से इनकार कर दिया था। उनके अलावा छह बार विधायक रही पूर्व सीएम Rajinder Kaur Bhattal, लाल सिंह, पूर्व मंत्री सरवण सिंह फिल्लौर को सवा तीन लाख, पांच बार विधायक रहे बलविंदर सिंह भूदड़ और सुखदेव ढींडसा को सवा दो लाख रुपए पेंशन मिलती है। इनको बतौर राज्यसभा सदस्य वेतन, पेंशन और भत्ते अलग से मिलते हैं। इस बार Captain Amarinder Singh भी चुनाव हारे हैं तो उन्हें भी लाखों की पेंशन मिलनी थी, पर सीएम भगवंत मान के इस फैसले ने इन सभी वरिष्ठ नेताओं को तगड़ा झटका दे दिया है। भगवंत मान ने अपने इस फैसले में राज्य पर वित्तीय बोझ कम होने का भी जिक्र किया है। आपको बता दें कि Punjab पर करीब तीन लाख करोड़ का कर्जा है। गुरुवार को दिल्ली में पीएम नरेंद्र मोदी से मिलने के बाद सीएम भगवंत मान ने खुद इसे स्वीकार किया था। Punjab की वित्तीय हालत को देखते हुए उन्होंने केंद्र से एक लाख करोड़ रुपए के पैकेज की मांग भी की थी। आप भी सुन लीजिए कि भगवंत मान ने क्या कहा।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ।
ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਮੁੜ ਗਏ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਨੌਕਰੀ ਮੰਗਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬਾਛੜਾਂ, ਪੱਗਾਂ ਢਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਚੁੰਨੀਆਂ ਲਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਦਮ ਚੱਕ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਜੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ MLA, ਉਹ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓ ਜੀ। ਕਈ ਤਾਂ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਸੇਵਾ ਕਹਿ ਕੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋਊਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ MLA ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਚਾਰ ਵਾਰ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਪੰਜ ਵਾਰ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ, ਛੇ ਵਾਰ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਆਏ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਈਏ pension ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਪਰ ਮੰਥ, ਮਹੀਨੇ ਦੀ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ 3.5 ਲੱਖ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ 4.5 ਲੱਖ ਵੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਵਾ ਪੰਜ ਲੱਖ ਵੀ ਹੈ pension. ਤੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆਂ ਦਾ ਬੋਝ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਕਈ ਐਮਪੀਜ਼ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮਪੀ ਦੀ ਵੀ pension ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ MLA ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹਦੀ pension ਵੀ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ Punjab ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ MLA ਭਾਵੇਂ ਦੋ ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ, ਪੰਜ ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ, ਸੱਤ ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ pension ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਟਰਮ ਦੀ ਮਿਲੂਗੀ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਟਰਮ ਦੀ pension ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੂਗੀ, ਜਿੱਤ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਨਾਲ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਪੈਨਸ਼ਨਾਂ ਘਟਾਉਣ ਨਾਲ ਬਚੂਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭਲਾਈ ਤੇ ਖਰਚ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਇੰਨੀ pension ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੱਖੋਂ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀ ਪੈਨਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਟੌਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਲੋੜੀਂਦੇ ਹੁਕਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਨਿਰਦੇਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, Punjab ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ MLA ਨੇ, ਐਕਸ MLA, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਦੋ ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ ਨੇ, ਪੰਜ ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ ਨੇ, 10 ਵਾਰ ਜਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਟਰਮ ਦੀ pension ਹੀ ਮਿਲੂਗੀ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਭੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੁਫਤ 'ਚ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਟੌਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੀ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਮਿਲ ਜੂਗੀ, ਤਾਂ ਕਿ Punjab ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਭਲਾਈ ਤੇ ਖਰਚ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਨਕਲਾਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।